देखिए, आज हम ये कॉटन फैब्रिक की Bag बनाएंगे। ये Bag बनाने के लिए पहले हम ये आठ इंच के दो जिपर लिए। ये नौ इंच की साइड है, इसके लिए हमने आठ इंच के दो जिपर लिए। ये डेढ़ डेढ़ इंच के दो फैब्रिक के पीसेस, सीधी साइड यहाँ जिपर के सीधी साइड के ऊपर यहाँ हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये दूसरा पीस यहाँ जोड़ेंगे। ये दोनों पीस इसके साइड में। देखिए यहाँ और यहाँ हमने सिलाई की और ये फैब्रिक हमने डेढ़ डेढ़ इंच का लिया है, ऐसे यहाँ पर और यहाँ हम सिलाई करेंगे। ऐसे ये दोनों जिपर हमने बनाए। जिपर बनाने के बाद जिपर के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम कट करेंगे दोनों साइड से। ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया, इसके पीछे ये पेपर कैनवास हमने अटैच किया है। इसका मेजरमेंट है नौ इंच बाय साढ़े छः इंच। ये रनर की साइड ऐसे रहेगी। यहाँ हम सेंटर का मार्क कर सकते हैं या तो दोनों साइड से सेम फैब्रिक हम छोड़ेंगे। देखिए इतना और यहाँ पर इतना। ये होने के बाद अस्तर की सीधी साइड हम इसके पीछे रखते हैं। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद अस्तर अंदर की साइड में यहाँ टॉप स्टिच और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने सिलाई की सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक के बाहर का ये जो एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा फैब्रिक है, वो हम इसे कट करेंगे दोनों साइड से। इसके बाद ये दूसरा फैब्रिक का पीस लिया, साढ़े नौ इंच, साढ़े नौ इंच इसकी हाइट है और यहाँ से नौ इंच, यहाँ से नौ इंच है और इसकी हाइट साढ़े नौ इंच है। ऊपर से तीन इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की और ये ये पीस हम लेंगे, ऐसे रखा। ये जो लाइन ड्रॉ की है इसके ऊपर ऐसे जिपर रखी और यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की। ये सिलाई होने के बाद ऐसे नीचे किया, ऐसे रखा, यहाँ, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए ये जोड़ने के बाद सेम साइज़ का हमने एक अस्तर लिया और ये दूसरी जिपर रनर की साइड ऐसे रहेगी, ये ऐसे रखा। यहाँ चाहे तो सेंटर मार्क कर सकते हैं या तो दोनों साइड से सेम फैब्रिक हम छोड़ेंगे।
अस्तर की सीधी साइड इसके ऊपर सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, सिलाई होने के बाद ऐसे यहाँ टॉप स्टिच और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट करेंगे। ये पीस बनाने के बाद ये हमने 12 इंच बाय 9 इंच के ये दो पीसेस लिए हैं, 12 इंच बाय 9 इंच के। इसमें से एक पीस हम लेंगे, ऊपर से थ्री इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की और ये साइड ऐसे रखेंगे। ये जो थ्री इंच का मार्क है उसके ऊपर ऐसे रखा, ऐसे, और यहाँ हम सिलाई करेंगे। यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ये नीचे की साइड में किया ऐसे, यहाँ से और यहाँ से हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे जोड़ने के बाद यहाँ अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक हुआ है तो हम यहाँ से कट करते हैं। ये हमने 44 45 इंच का बेल्ट और ये यहाँ से चार इंच का है वो ऐसे फोल्ड किया, सेंटर से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड और यहाँ से एक फोल्ड, दोनों साइड हम सिलाई करेंगे। ये हमने 45 इंच का ये बेल्ट बनाया। ये दोनों में से कोई भी एक फैब्रिक का पीस लिया, यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच। इसके पीछे हमने रबर शीट अटैच की है, इसके पीछे भी हमने रबर शीट अटैच की है और ये बेल्ट हम यहाँ जोड़ेंगे ऐसे और यहाँ से ऐसे ऐसे हमने ये बेल्ट जॉइन किया। अगर किसी को adjuster रिंग मिलती नहीं है तो ऐसे बेल्ट आप बना सकते हैं। इसके बाद इसके साथ ये दो अस्तर के पीसेस लिए 12 इंच बाय 9 इंच के, और ये हमने 9 इंच की जिपर ली। जिप की सीधी साइड फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर, इसके पीछे भी रबर शीट अटैच की है और इसके पीछे ये अस्तर की सीधी साइड, अस्तर की सीधी साइड इसके पीछे, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई होने के बाद यहाँ टॉप स्टिच और ये ऐसे रख सकते हैं या तो यहाँ जिपर सेपरेट ऐसे भी कर सकते हैं। जिप की सीधी साइड फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर और इसके पीछे ये अस्तर की सीधी साइड।
यहाँ सिलाई होने के बाद बेल्ट ऊपर रहेगा, यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया। टॉप स्टिच होने के बाद ये फ्रंट साइड है तो हम ये तीसरा रनर यहाँ से डालेंगे। एक बार निकालेंगे तो जिपर लॉक हो जाएगी, फिर से रनर डालेंगे। ऐसे हमने रनर डाला। रनर डालने के बाद ये बेल्ट हम ये जिपर के अंदर ऐसे रखते हैं, नहीं तो ये सिलाई में आ जाएगा। और ये होने के बाद ये दो फैब्रिक के पीसेस और अस्तर के पीसेस ऐसे लेंगे, यहाँ से यहाँ तक ऐसे हम यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने तीनों साइड सिलाई की, ये साइड ओपन रखी है। यहाँ से हम ये जिपर ओपन करेंगे और बैक सीधी साइड करेंगे। देखिए सीधी साइड करने के बाद यहाँ से ऐसे ये कॉर्नर्स अच्छे से बाहर निकालेंगे दोनों, और यहाँ से भी। और ये होने के बाद ये साइड ऐसे अंदर की साइड में फोल्ड की और ऐसे फोल्ड किया और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया। टॉप स्टिच होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड करते हैं। देखिए यहाँ से एक ये बड़ा पॉकेट है और यहाँ इतनी बड़ी space है, चाहे तो अंदर की साइड में भी एक पॉकेट आप बना सकते हैं। बिना रिंग बिना adjuster ये स्लिंग बैग हमने बनाई है, ऐसे आप घर पर बना सकते हैं।